Hello friends, आपका स्वागत है आपके ही चैनल पर, जिसमें आज हम देखेंगे होम्योपैथी की बायो कॉम्बिनेशन 25, जो नाइट्रम फॉस, नाइट्रम सल्फ और साइलिसिया चार तीन प्रकार की होम्योपैथिक biochemic medicine से मिलके बना होता है। ये जो बायो कॉम्बिनेशन जो नंबर 25 है, इसका उपयोग हम पहले तो बात करेंगे acidity. यदि किसी को acidity होती है, acidity की प्रॉब्लम है, तो खाना खाने के बाद खाली पेट, तो कोई भी कंडीशन में यदि acidity होती है तो इस दवाई का उपयोग वो करें, बहुत अधिक उनको लाभ मिलेगा। नो साइड इफ़ेक्ट्स, कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। दूसरी अगली बात करेंगे, यदि किसी को पेट की गड़बड़ी, पेट में किसी भी प्रकार की गड़बड़ी होती है, खाना नहीं पच रहा है, तब इस दवाई का उपयोग कर सकते हैं। खाना खाने के बाद पेट में गैस बन जाती है तो उपयोग कर सकते हैं इस दवाई का। खाना खाने के बाद पेट फूल जाता है तो उपयोग कर सकते हैं। खाना खाने के बाद डाइजेशन प्रॉपर नहीं हो पाता है, बहुत स्लो डाइजेशन होता है, बहुत सारे पेशेंट आते हैं खाना खाने के बाद लगता है पेट भारी हो गया है, तब इस दवाई का उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा खाना खाने के बाद हो सकता है उनको उल्टी का मन करे, तब इस दवाई का उपयोग आप कर सकते हैं। इसके अलावा खाना खाने के बाद कई बार कई लोग को सीने में या खाने वाली नली में जलन होता है, तब उपयोग कर सकते हैं। पेट में जलन होती है तब इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके अलावा खाली पेट है तब उनको पेट में जलन, सीने में जलन होती है, पेट में जलन होती है, तब इसका उपयोग कर सकते हैं। किसी को यदि खट्टी डकार भी आती है तो उपयोग कर सकते हैं, खट्टी डकार के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। पेट में हमेशा भारीपन लगा रहता है तो उपयोग कर सकते हैं। पेट में गैस के कारण दर्द होता है, मरोड़ आती है, तब इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि किसी को पेट में गैस बनती है, पेट की समस्या के साथ सिर में दर्द होता है, पेट की समस्या के साथ, पहला पेट की समस्या उसके साथ सिर में दर्द होता है, तब ये दवाई काम करेगी। यदि पेट की समस्या नहीं है और सिर दर्द अकेला होता है तो तब ये दवाई काम नहीं करेगी। दवाई तभी काम करेगी जब पेट में दर्द हो और आपको सिर में प्रॉब्लम होगी, तब ये दवाई रामबाण के ज़रा की तरह काम करेगी, बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। कई बार किसी को खाना खाने के बाद डकार लेते हैं तो डकार के साथ खट्टा पानी ऊपर आता है, डकार के साथ खट्टा पानी ऊपर आता है तो वो खट्टे पानी के कारण अजीब सी जलन होती है। इस प्रकार की यदि प्रॉब्लम किसी को है तो उसके लिए बहुत लाभदायक दवाई है, लगातार आप लीजिए। तो किसी भी प्रकार की पेट की समस्या है, अपच की समस्या है, गैस की समस्या है, इंडाइजेशन की समस्या है, acidity की समस्या है, उसके लिए एक होम्योपैथी की जो बायो कॉम्बिनेशन 25 है, सब प्रकार की प्रॉब्लम के लिए बहुत उपयोगी होती है। लगातार चार पाँच महीने उपयोग करें आप इसे, बहुत ज़्यादा असरदार आपको रिजल्ट मिलेगा। यदि किसी को पेट में अल्सर हो गया है, पेप्टिक अल्सर हो गया है, तो अल्सर की कंडीशन में भी इस दवाई का उपयोग आप कर सकते हैं। चार गोली सुबह, चार गोली दोपहर, चार गोली शाम आप लगातार ले लीजिए। ये दवाई तो घर में होनी ही चाहिए। यदि आपने कुछ खाया, acidity हो गई, चार गोली खा लीजिए आप, तुरंत आपको आराम मिलेगा। आपने कुछ खाया, acidity हो गई, सिर में दर्द हो गया, चार गोली खा लीजिए आप, बिल्कुल फ़ायदा आपको मिलेगा। तो इस दवाई को घर में रखना चाहिए अपने बड़े बुजुर्ग बच्चों में किसी भी एज में यदि प्रॉब्लम होती है उनको ये दवाई दे सकते हैं। इसके अलावा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको इस प्रकार की वीडियो मिलती रहे, आपका नॉलेज अपडेट होता रहे। नमस्कार दोस्तों।